हेलो बच्चों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं कक्षा नाइन विज्ञान अध्याय जो हमारे समक्ष आया है जीवन की मौलिक इकाई, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। यानी देखा जाए तो Fundamental Unit of Life काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इसमें जो है हम एनालाइज करेंगे, समझेंगे सारे क्वेश्चनों को, वो भी एमसीक्यू के अंतर्गत, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। और सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पर एमसीक्यू जो रहेगा हिंदी इंग्लिश दोनों माध्यम में रहेगा, तो हर एक बच्चे के लिए ये महत्वपूर्ण बन जाएगा। इसमें हम एनालाइज करेंगे, समझेंगे पूरे चैप्टर जो कि एनसीईआरटी बेसिस पे आधारित है, यानी सारे क्वेश्चन जो होंगे एनसीईआरटी के अंतर्गत होंगे, तो ये और भी महत्वपूर्ण बन जाता है। चलिए देखते हैं हमारा यहाँ पर क्वेश्चन क्या आया है। यहाँ पर जो हम कर रहे हैं काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर जीवन की मौलिक इकाई, जीवन की मौलिक इकाई यानी Fundamental Unit of Life, ये कक्षा नौवीं सीबीएसई एनसीईआरटी के अंतर्गत साइंस का यहाँ पर क्वेश्चन है। और ये सारे क्वेश्चन एमसीक्यू के रूप में है, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। और जिन बच्चों को जो है क्वेश्चन देखना है वो प्लेलिस्ट पे जाके देख सकते हैं, वहाँ पर सारे क्वेश्चन आंसर आपको प्लेलिस्ट पे मिल जाएगा, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। यहाँ पर देखा जाए तो एमसीक्यू काफ़ी महत्वपूर्ण रखता है। देखा जाए तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के साथ साथ कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए भी ये काफ़ी महत्वपूर्ण बन जाता है, क्योंकि हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम में एमसीक्यू क्वेश्चन और साइंस के अंतर्गत होता ही होता है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण आप लोगों के लिए होता है। तो देखा जाए अगर हम क्वेश्चन की हम बात करें तो हमारा यहाँ क्वेश्चन आया है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन कोशिका की सभी जैविक गतिविधियों को नियंत्रित करती है। ठीक है, क्वेश्चन समझ में आ गया कि निम्नलिखित में से कौन जो है कोशिका की सभी जैविक गतिविधियों को नियंत्रित करती है। ए प्रोटोप्लाज्मा, बी कोशिका भित्ति, सी नाभिक या डी ये सारे ही कार्य करते हैं। तो आपका आंसर जो भी है दीजिए। और ये क्वेश्चन काफ़ी इंटरेस्टिंग है और ये एनसीईआरटी से ली गई है, तो ये एग्जाम पॉइंट से भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो जिन बच्चों को जो लगता है जो आंसर, वो अपना आंसर लिखिए, कमेंट कीजिए, जो भी माध्यम आपको पर्याप्त लगता है कीजिए। तो क्वेश्चन तो आप समझ गए होंगे कि निम्नलिखित में से कौन कोशिका की सभी जैविक गतिविधियों को नियंत्रित करती है।
देखा जाए तो प्रोटोप्लाज्मा का यहाँ पर ऐसा कार्य कुछ भी जो है नज़र मुझे नहीं आ रहा है। कोशिका भित्ति जो है प्रोटेक्शन का कार्य कर सकती है, लेकिन सभी जैविक गतिविधियों में नियंत्रित नहीं करेगी। तो देखा जाए नाभिक यानी न्यूक्लियस जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है। केंद्रक जैसे मैंने आपको बताया था, इसको केंद्रक भी, नाभिक भी, इसके न्यूक्लियस भी कहते हैं। तो जो भी वर्ड आपको लिए लगता है सही है, और इसका ही मेन कार्य होता है। कोई भी जीव हो उसके लिए नाभिक होना काफ़ी महत्वपूर्ण है, और नाभिक ही जो है ऐसी कोशिका है जो सभी जैविक गतिविधियों को नियंत्रित करती है। तो नाभिक जो है महत्वपूर्ण है, और जिन बच्चों ने नाभिक लगाया है उनका सही है। यानी इस क्वेश्चन का आंसर जो है नाभिक है, सी ऑप्शन इसका सही है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है कि कोशिका सिद्धांत, कोशिका सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? कोशिका की एक सिद्धांत थी और ये सिद्धांत किसने दिया था? क्या ए रॉबर्ट ब्राउन ने दिया था, या बी रॉबर्ट हुक ने दिया था, या सी स्लेडेन और स्वैन ने दिया था, या डी एंटन वॉन लीवेनहॉक ने दिया था? तो जिन बच्चों को इसका आंसर पता होगा वो डायरेक्ट देंगे, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग है, काफ़ी महत्वपूर्ण है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आपको इसका आंसर जरूर देना चाहिए। देखिए, जब तक कोशिश नहीं कीजिएगा आप आगे नहीं बढ़ पाइएगा, क्योंकि ना तो ट्रिक काम आती है, ना ही आपका जो है निंजा टेक्निक काम आएगी। यहाँ पर सिर्फ क्वेश्चन अंडरस्टैंडिंग ही काम आएगी। और मुझे विश्वास है कि एक दो बार इस वीडियो को अच्छे से देख लीजिएगा, सारे क्वेश्चन आपके माइंड में घूमने लग जाएगा। लेकिन जब भी वीडियो देखते हो तो इसको जो है अच्छे से सुनिए, सही से सुनिए, स्किप करके ना देखिए। जो बच्चे स्किप करके देखते हैं उनकी बातें आधी अधूरी रह जाती है। मैंने देखा है बहुत से बच्चे जो है जो है ऑप्शन जो कौन सा करेक्ट है उस पर सिर्फ देखने के लिए आगे बढ़ा लेते हैं। तो इससे ये होता है कि आपको वास्तविक नॉलेज का ज्ञान नहीं रह पाता है। तो स्किप ना कीजिए, ठीक है, इसको जो है अच्छे से सुनिए, अच्छे से देखिए। तो आपने अपना जो है बात समझ गए होगे और अपना आंसर जो है लिख दिए होगे। देखिए क्वेश्चन डायरेक्ट है, कोशिका सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? अगर आपको पता होगा तो कोशिका सिद्धांत जो है स्लेडेंस और स्वैन ने दी थी, यानी इसका आंसर सी ऑप्शन सही है। और जिन बच्चों ने सी ऑप्शन पे अपना आंसर रखा है उन सबका आंसर यहाँ पर सही जाएगा। सी स्लेडेन और स्वैन ने जो है कोशिका सिद्धांत को प्रस्तावित किया था। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या प्रस्तावित हुआ है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है, प्लाज्मा झिल्ली किसकी बनी होती है? प्लाज्मा झिल्ली जो होता है किसकी बनी होती है? तो क्वेश्चन यहाँ पर साफ है।
प्लाज्मा झिल्ली किसकी बनी होती है? ए सेलुलोज और लिपिड का, बी लिपिड और प्रोटीन से बनी होती है, या सी पेप्टिडोग्लाइकेन और लिपिड से बनी होती है, या डी सेलुलोज या प्रोटीन की बनी होती है। देखा जाए तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। आपको अपना आंसर देना चाहिए क्योंकि जो बच्चे बार बार कोशिश करते हैं वो कामयाब जरूर होते हैं। तो यहाँ पर आपने कोशिश कर लिया है, अपना आंसर तैयार कर चुके होंगे, मुझे विश्वास है। देखिए क्वेश्चन यहाँ क्लियर है कि प्लाज्मा झिल्ली बनी होती है। प्लाज्मा झिल्ली की अगर बात मैं बताऊं तो इसके लिए सबसे महत्वपूर्ण प्रोटीन होता है, ठीक है। प्रोटीन बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। तो यहाँ पर देखा जाए तो तीन ऑप्शन में प्रोटीन नजर आ रहा है, नहीं दो ऑप्शन में प्रोटीन नजर आ रहा है, बी और डी में। तो मैंने जैसे आपको बताया प्रोटीन इंपॉर्टेंट होता है प्लाज्मा झिल्ली के लिए। तो देखा जाए तो ए और ए और जो है सी ऑटोमेटिक एलिमिनेट हो जाता है, ठीक है। देखा जाए तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है कि मैंने बताया प्रोटीन इंपॉर्टेंट है, लेकिन ए और सी में प्रोटीन की बात तो दूर दूर तक नहीं की गई है। तो इसका मतलब ए और सी जो एलिमिनेट है, हमारे समक्ष सिर्फ रह गया है द्वंद्व बी और डी में, क्योंकि बी और डी में प्रोटीन की जिक्र की गई है। लेकिन मैं आपको बता दूं प्लाज्मा झिल्ली जो होता है लिपिड भी साथ में इंपॉर्टेंट कार्य करता है, तो इसका मतलब सेलुलोज का यहाँ कोई कार्य नहीं है, तो इसका मतलब डी ऑप्शन रिजेक्ट हो गया। तो बी ऑप्शन आपका सही है कि प्लाज्मा झिल्ली जो होती है लिपिड और प्रोटीन की बनी होती है, यानी बी ऑप्शन आपका सही है। और जिन बच्चों ने बी ऑप्शन को चयन किया है उनका आंसर भी सही होगा और ये काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। चलिए इसी के अंतर्गत अगला क्वेश्चन और देखें, अगला क्वेश्चन हमें क्या बताती है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है। क्वेश्चन है हाइपरटोनिक घोल में, हाइपरटोनिक घोल में रखी गई पादप कोशिका किस किस उपस्थिति के कारण नहीं फटेगी। देखिए हाइपरटोनिक एक घोल होती है, सोल्यूशन होती है, अगर उसमें हम कोशिका पादप कोशिका रख दें तो वो नहीं फटेगी। लेकिन क्यों नहीं फटेगी, यही हमसे क्वेश्चन पूछ लिया है कि हाइपरटोनिक घोल में अगर हम पादप कोशिका रख देते हैं तो क्यों नहीं फटेगी, किसकी उपस्थिति के कारण नहीं फटेगी? क्या ए प्लाज्मा झिल्ली के कारण, या बी कोशिका भित्ति के कारण, या सी क्लोरोप्लास्ट के कारण, या डी साइटोप्लाज्मा के कारण? किसके कारण जो है कोशिका जो है पादप कोशिका नहीं फटेगी? तो आपका अपना आंसर जो भी है चुनिए और मुझे आंसर बताइए, क्योंकि आपका आंसर महत्वपूर्ण होगा, आपको अपना आंसर देना चाहिए और यही महत्वपूर्ण बात यहाँ पर आता है।
तो आपने अपना आंसर सोच लिया होगा, बहुत ही अच्छी बात है। अपना आंसर सोचिए, विचार कीजिए और फिर अपना आंसर जो है सामने रखिए। ठीक है, देखिए क्वेश्चन यहाँ क्लियर है कि हाइपरटोनिक घोल जो काफ़ी महत्वपूर्ण घोल होती है, उसमें अगर हम पादप कोशिका रखें तो नहीं फटेगी। किसके कारण नहीं फटेगी? क्वेश्चन तो यही है ना, किसके कारण ये नहीं फटेगी? प्लाज्मा झिल्ली के कारण नहीं फटेगी? नहीं, गलत है। प्लाज्मा झिल्ली होती तो फट जाती। बी कोशिका भित्ति, देखिए कोशिका यानी सेल वॉल, सेल वॉल ही तो महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। तो देखा जाए तो कोशिका भित्ति के कारण नहीं फटेगी, तो यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही है। बी ऑप्शन कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति के कारण जो है अगर हम पादप कोशिका को साइटो जो है हाई हाइपरटोनिक घोल में रखें तो ये कोशिका भित्ति के उपस्थिति के कारण ये नहीं फटेगा, यानी इसका बी ऑप्शन सही है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है। क्वेश्चन है ऑटोलिसिस क्या है? ऑटोलिसिस क्या है? क्वेश्चन बहुत क्लियर साफ है। ऑटोलिसिस क्या है? ये स्वयं प्रतिकृतित है या भी स्वयं स्वयं पाचन है या स्वयं खाद्य उत्पादक है या डी खाद्य अपघटक है। तो क्या है आपको बताना है कि ऑटोलिसिस क्या है। कभी सुना होगा तब ना पता होगा। और जिन बच्चों जो है एनसीईआरटी बुक अच्छे से फॉलो नहीं करते हैं, ना तो उनको एग्जाम के लिए अच्छे मार्क्स होते हैं, ना कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अच्छे कर सकते हैं। और मैं आपको बता दूं, जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं, चाहे यूपीएससी हो, चाहे एसएससी का हो, चाहे रेलवे का A B C D group, किसी भी ग्रुप का हो या गेट का हो, कोई भी पेपर हो, सभी में जो है एट्थ क्लास से लेके जो है बारहवीं तक जो है एमसीक्यू उसी में से पूछे जाते हैं। और मैंने देखा है कि बच्चे जो है कभी इस बुक को खरीदते हैं, कभी उस बुक को खरीदते हैं, तरह तरह के बुक खरीद खरीद के अपना दिमाग के कन्फ्यूज़न करते हैं। और इनको जो है कोई भी एग्ज़ाम क्रैक करने में कम से कम पाँच पाँच चार छः छः साल लग जाते हैं। लेकिन मुझे पता है कि जो बच्चे अड़े रहते हैं ना, उनका क्लियर भी हो जाता है। तभी तो यहाँ Tripan सेंटर ने एक अच्छा सा प्लेटफॉर्म तैयार कर दिया है कि हम एनसीईआरटी करेंगे और एनसीईआरटी से ही क्वेश्चन जो है एग्जामिनर वहाँ तैयार करेगा। और जो बच्चे इस वीडियो को अच्छे से समझ लेते हैं, सभी एमसीक्यू को देख लेते हैं, तो मुझे विश्वास है कि उनका जो है एग्ज़ाम पाँच साल के जगह पर एक ही बार में जो है क्लियर हो जाएगा। लेकिन तब होगा जब आप रूल रेगुलेशन को फॉलो करोगे, ट्रिक या निंजा जो है टेक्निक का इस्तेमाल ना करके जो है दिमाग का उपयोग बखूबी करोगे। जैसे इस क्वेश्चन में भी आपने अपना दिमाग यूज़ किया होगा और अपना आंसर जो है लिख दिया होगा, जो काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। देखिए ऑटोलाइसिस क्या है?
ऑटोलिसिस की बात करें तो यह स्वयं प्रतिकृत नहीं होती है, ये तो स्वयं पाचन के कार्य करती है, यानी बी ऑप्शन आपका सही है। और जिन बच्चों ने बी ऑप्शन चुना है उन सब का आंसर जो है सही जाएगा। स्वयं पाचन काम जो है ऑटोलिसिस करती है, तो बी ऑप्शन इसका सही है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है और देखिए क्वेश्चन काफी दिलचस्प है। पौधों में केंद्रीय रसधानी का क्या कार्य है? पौधे होती है, पौधों में केंद्रीय रसधानी का क्या कार्य है? क्या वो पानी और घुले हुए पोषक तत्वों को संग्रहित करती है, या बी प्रकाश संश्लेषण करती है, या संग्रहित पोषक तत्वों को ऊर्जा जारी करती है, या डी कोशिका के अनुवांशिक सामग्री की रक्षा करती है? आखिर यहाँ पर पौधों में केंद्रीय रसधानी का क्या कार्य हो सकता है? आपको जो भी आंसर सही लगता है आप लिखिए, क्योंकि आपको पता है यहाँ पर क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण सब आपके समक्ष आ रहे हैं, तो ये आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा। ठीक है, तो आप अपना आंसर सोच लिए होगे और नोटबुक पे नोट भी कर लिए होगे, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बन जाता है। चलिए क्वेश्चन को एनालाइज करके देखें कि पौधों में केंद्रीय रसधानी क्या कार्य करती है। अगर मैं आपको डायरेक्टली बताना चाहूँगा कि कोशिका के अनुवांशिक सामग्री की रक्षा करती है, ये केंद्रक रसधानी के कार्य नहीं है। कोशिका की अनुवांशिक सामग्री की रक्षा करना नहीं है, यानी डी ऑप्शन आपका गलत है। डी ऑप्शन के साथ हम नहीं जा सकते। संग्रहित पोषक तत्व में ऊर्जा जारी करती है, नहीं, ये भी ऑप्शन आपका सही नहीं है। प्रकाश संश्लेषण करती है तो नहीं, रसधानी के काम यहाँ प्रकाश संश्लेषण नहीं करना है। तो इसका मतलब एक ही ऑप्शन साथ रिमाइंडर रह गया है, यानी शेष रह गई है कि ए पानी और घुले हुए पोषक तत्व को संग्रहित करती है। पौधों में केंद्रीय रसधानी का जो है कार्य पानी और घुले हुए पोषक तत्व का संग्रहित करता है, यानी ए ऑप्शन सही है। और जिन बच्चों ने ए ऑप्शन चुना है उनका सही है, और जिन बच्चों ने नहीं चुना उनका गलत है। लेकिन दोस्तों चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन पे भी नज़र डाल लेते हैं कि अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है कि ब्लैक रिएक्शन का प्रस्ताव किसने दिया था। देखिए एक रिएक्शन दी गई थी ब्लैक रिएक्शन, और इसके बारे में शायद ही आपको कभी पढ़ा हो, लेकिन कहते हैं ना जो बच्चों ने एनसीईआरटी फॉलो नहीं किया उनको शायद इस आंसर का पता भी नहीं होगा कि ब्लैक रिएक्शन की प्रस्तावना किसने दी थी। और ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है कि ब्लैक रिएक्शन का प्रस्ताव किसने दिया, क्या बेंडा ने दिया या बी क्रेमिलो गोल्गी ने दी, या सी स्लेडेन ने दिया, या इनमें से कोई भी ऑप्शन जो है सही नहीं है। अब जिन बच्चों को पता होगा वो फटाक से आंसर लिख भी चुके होंगे या मुझे भेज भी चुके होंगे, मुझे विश्वास है। चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या हो सकता है। क्वेश्चन तो समझ में आ ही गया होगा कि ब्लैक रिएक्शन का प्रस्ताव किसने दी थी। देखिए बेंडर ने तो नहीं दी थी, ये तो मैं भी जानता हूँ कि बेंडर ने तो नहीं दी थी। इसका जो है प्रस्तावना ब्लैक रिएक्शन का कैमिलो गोल्गी ने दी थी, कैमिलो गोल्गी, यानी बी ऑप्शन आपका सही है। और जिन बच्चों ने बी ऑप्शन चुना है उनका आंसर यहाँ पर सही होगा। तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है और क्या बताता है हमें। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है। क्वेश्चन है कि अमीबा अपना भोजन किस प्रक्रिया द्वारा प्राप्त करता है। देखिए ये क्वेश्चन तो आपने कई बार सुना होगा, कई बार किया होगा कि अमीबा अपना भोजन किसके प्रक्रिया द्वारा प्राप्त करता है। ये तो छोटे क्लास से ही अमीबा के बारे में जो है बच्चों को बताई जाती है, तो ये इसका आंसर तो आपको बहुत ही आसानी से पता होगा। तो इसका ए ऑप्शन है एक्सोसाइटोसिस, बी है एंडोसाइटोसिस, सी है परासरण या डी है प्रसार। देखिए परासरण और प्रसार ये तो टोटली जो है रिजेक्टेड क्वेश्चन है, रिजेक्टेड ऑप्शन है, यानी सी डी तो आप इसको हटा ही दीजिए, ठीक है। सी और डी प्रसारण और जो है प्रसार नहीं होगा, यानी सी डी जो है बिल्कुल रिजेक्ट है। सी डी को छोड़िए और ए बी को पकड़िए, और ए बी में से सिर्फ एक ही ऑप्शन आपका सही होगा। तो ए बी में से आप सोचिए, क्योंकि आपको यहाँ पर Tripan study centre ने फिफ्टी फिफ्टी जो है ऑप्शन कर दिया है। तो देखिए कौन सा आंसर सही होगा, एक आंसर सही है, एक आंसर गलत है। तो सोचिए, विचार कीजिए और अपना जो है आंसर लिखिए, ये महत्वपूर्ण होगा। तो आपने अपना आंसर सोच लिया होगा, अपना आंसर लिख लिया होगा, तो ये महत्वपूर्ण बात है। देखा जाए तो क्वेश्चन यहाँ पर क्लियर है कि अमीबा अपना भोजन किस प्रक्रिया द्वारा प्राप्त करता है। देखिए हमने दो ऑप्शन को तो रिजेक्ट कर दिया था, सी और डी का, ए और बी का और रह गया था हमारे समक्ष द्वंद्व। तो मैं बता दूं एक्सोसाइटोसिस, एक्सोसाइटोसिस वो प्रक्रिया है जिसके द्वारा अमीबा अपना भोजन नहीं प्राप्त करता है, यानी ए ऑप्शन आपका गलत है, ए ऑप्शन के साथ नहीं जा सकते। अमीबा अपना भोजन जो है एंडोसाइटोसिस प्रक्रिया द्वारा प्राप्त करता है। दोनों ऑप्शन बहुत ही आमने सामने थे, लेकिन सिर्फ बिंदी का फर्क था, ठीक है, एंडोसाइटोसिस एंड एक्सोसाइटोसिस। तो एंडोसाइटोसिस के द्वारा जो है अमीबा अपना भोजन प्राप्त करता है, यानी बी ऑप्शन आपका सही है। और जिन बच्चों ने बी ऑप्शन लगाया है उन सब का ऑप्शन जो है सही है। चलिए देखते हैं आगे क्वेश्चन हमारे समक्ष क्या बताता है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है क्लोरोप्लास्ट में प्रकाश किसके द्वारा ग्रहण की जाती है? देखिए, आपने, आपको पता भी होगा कि पौधे अपना भोजन कैसे बनाते हैं। पौधे जो है अपना भोजन सूर्य के प्रकाश में बनाते हैं और इसके लिए क्लोरोप्लास्ट जो है काफ़ी महत्वपूर्ण अपना योगदान देता है। और देखा जाए तो क्लोरोप्लास्ट के अंतर्गत उसमें जो होता है आपको गार्ड सेल मिलेंगे। गार्ड सेल जो है काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, जिसको हम स्टोमेटा के नाम से भी जानते हैं, यानी रंध्र। रंध्र का कार्य क्या होता है? Open and closing and gas का एक्सचेंजेस, ये स्टोमेटा का काम होता है, यानी रंध्र का कार्य होता है। लेकिन एक बात इसी के अंतर्गत हमसे पूछ लिया है कि क्लोरोप्लास्ट में प्रकाश किसके द्वारा ग्रहण की, कौन जो है ग्रहण कराने में हेल्प करता है प्रकाश को? प्रकाश तो पत्तियों पर पड़ा, ठीक है, लेकिन कौन ग्रहण करता है? क्या ग्रेन के भीतर थैलोकोडेस करता है, या बी सेटोन के भीतर ग्रेना, ग्रेना करता है, या सी ग्रेना के भीतर स्टेन करता है, या डी थैलकोडेस के भीतर गेना करता है? क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है, लेकिन यहाँ पर देखा जाए तो गेना, थायरोकोडेस काफी हद तक आ रखा है। तो इसका मतलब यहाँ पर जो है, देखो यहाँ पर एक बात तो है, मैंने थाई थाइलकोडेस की बात की है, थाइलकोडेस जो है काफी महत्वपूर्ण है। तो इसका मतलब यहाँ पर बी और सी ऑप्शन जो है नहीं मान्यता दी गई, बी ऑप्शन तो है ही नहीं। जब मैंने एक बात आपको बता दिया और आपको जो है क्लू भी दे दिया कि थाइलोकोडस का जो है महत्वपूर्ण योगदान होती है, और थाइलोकोडस जो है तो सिर्फ ए और डी ऑप्शन में ही उपलब्ध है, लेकिन दोनों में जो है थोड़ा सा क्वेश्चन बदल दिया गया है। ये कहता है कि गेना के भीतर पाया जाता है और एक कहता है थाइलोकोडस के भीतर गेना पाया जाता है, जिसका जो है कार्य प्रकाश क्लोरोप्लास्ट में प्रकाश को ग्रहण कराना होता है। तो यहाँ पर देखा जाए तो आपका ऑप्शन जो है ए सही है, डी गलत है। थाइलोकोडस के भीतर गेना नहीं करेगा ऑब्जॉर्ब, जबकि ए गेना के भीतर थाइलोकोडस जो होती है वो प्रकाश को ग्रहण करती है, यानी ए ऑप्शन आपका सही है। और जिन बच्चों ने ए ऑप्शन चुना है उन सब का आंसर सही होगा और वो अच्छे कर रहे हैं, तो उनके लिए बहुत ही बहुत मुबारक, क्योंकि अच्छी बात है क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना। चलिए देखते हैं अंतिम क्वेश्चन पे भी हम नज़र डाल लेते हैं। अगला और अंतिम क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है, कोशिका में केंद्रक की खोज किसने की? देखिए कोशिका होती है और कोशिका के मूलभूत इकाई जो होती है केंद्रक होती है, और केंद्रक काफी महत्वपूर्ण होती है। और सबसे बड़ी बात है कोशिका में केंद्रक की खोज किसने करी की? क्वेश्चन तो दिलचस्प है ना। क्या ए ल्यूवेन हॉक ने की, या बी रॉबर्ट ब्राउन ने की, या सी स्टेडेन ने की, या डी रॉबर्ट हुक ने की? देखिए जिसने केंद्रक की खोज की वो काफ़ी महत्वपूर्ण खोज किया, और केंद्रक से ही सारे जीवों का जो है आधार सुनिश्चित होती है।
तो कोशिका में केंद्रक खोज किसने की? अगर आपको पता है तो आप फटाक से मुझे आंसर दे सकते हो और मुझे कमेंट बॉक्स पे भी लिख सकते हो, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। अब देखिए, इस क्वेश्चन को अगर मैं एनालाइज करने की कोशिश करूं तो देखा जाए कोशिका में केंद्रक की खोज किसने की, तो इसका साफ आंसर है और साफ मैं बताना चाहूँगा कि रॉबर्ट ब्राउन है। रॉबर्ट ब्राउन ने जो है कोशिका में केंद्रक की खोज की, यानी इसका बी ऑप्शन सही है। और जिन बच्चों ने बी ऑप्शन चुना है उन सब का आंसर सही होगा और ये सारे क्वेश्चन आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। तो आप बने रहे Tripan study centre के साथ और आगे आपके लिए बहुत ही विकल्प Tripan study centre लाएगा। तो आप जो है अब तक जितने भी क्वेश्चन आपने किया है सभी क्वेश्चन को जो है आप मुझे ज़रूर जो है मुझे कमेंट बॉक्स पे लिख के भेजिए।